सब्सक्राइब दिल्ली से फिरोजाबाद सभा करने जा रहे थी तबी यमुना एक्सप्रेस वेगे जवाबरा टोल प्लाजा पर कॉंग्रस कारे करताओं द्वारा स्वागत सम्मान किया गया है लेकिन कारे करताओं और नेताओं के लिए प्रियंका गांधी गाड़ी से नीचे नहीं उतरी प्रियंका गांधी के एक्सकॉर्ट का कॉंग्रस की कारे करता के पैर्क्स के उपर चड़ गई और जिसके बाद ततकाल अस्पताल में भर्टी कराया गया है वहीं असरीफ देवी कॉंग्रेस की महिला प्रकोस्ट की जिला उपाध्यक्ष है मधुरा के संजयनगर की रहने वाली है SCST के राष्ट्रोय अध्यक्ष राजेस गलोटिया ने कहा है कि किसी भी कारेकरता की उपर कोई गाड़ी नहीं चड़ाई है और इस मामले को लेकर जिलाध्यक्ष भगवाल सिंग वर्मा ने भी नजर अंदास किया है बता दे कि प्रियंका गांधी इन दिनों चुनावी दोरे पर है इससे पहले आगरा गई थी अब फिरोजाबाद के दोरे पर है जहां पर उनका जोरो शोरो से स्वागत हुआ है इसे पहले जो अमेठी में प्रियंका गांधी चुनादी सभा को संबोधित कर रही थी तो वहाँ पर महगाई और बेरुजगारी का मुद्दा उठाई थी अब जब फिरोजाबाद में प्रियंका गांधी जनसमाई कर रही है तो यहां पर महिलाओं का मुद्दा उठा रही है महिला समवाद कर रही है और महिलाओं के समस्याओं को जाल रही है उसके बाद कहती है कि अगर सब्ता में उनकी सरकार आती है तो उनके समस्याओं का समधान निकाला जाएगा, उनके मुद्दों को उठाया जाएगा आपको हमारी रिपोर्ट कैसी लगी? हमें कॉमेंट बॉक्स में लिखिए बागी और खबरों के लिए जुड़े रहिए SPN 9 News के साथ